नमस्ते दोस्तों, फिर आपके लिए मैं आर ई सी का पेपर लेकर आया हूँ। सबसे पहले चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल का नाम hsbte Mechanical Engineering। अब देखिए, फिर आर ई सी पेपर के मैं जो क्वेश्चन लेकर आया हूँ वन मार्क्स के, वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको भी एक बार देख लीजिए। तो देखिए, first question, write the SI unit of refrigeration effect. तो एस आई यूनिट है रेफ्रिजरेशन इफेक्ट की kilojoule per second, kilojoule per minute या kilojoule per watt. Question number two, refrigeration define करिए। Refrigeration may be defined as the process of producing and maintaining the temperature from a select object substance transfer to another material. यानी किसी भी मटेरियल से हीट को कंट्रोल करना, मेंटेन करना, हटाना किसी ऑब्जेक्ट से और ट्रांसफ़र करना किसी और उसमें ऑब्जेक्ट में, उसे कहते हैं refrigeration. Three question, one tons of refrigeration equal to three point five kilojoule के बराबर होता है। Fourth question, coefficient of performance of domestic air conditioning as compare to domestic refrigeration is, तो ये रहेगा हायर। जो एसी है डोमेस्टिक एयर कंडीशनर का, वो डोमेस्टिक रेफ्रिजरेशन से ज़्यादा है। Name the basic process of vapour compression refrigeration system. जो सामान्य सामान्य प्रोसेस होते हैं वेपर कंप्रेशन में कौन कौन से होते हैं? कंप्रेसर होता है, condenser, expansion valve, throttle valve, expansion. Okay, अब देखिए question number six, why ammonia used in food refrigerant? Super cooling ability है and low impact of environment, इसलिए फूड में अमोनिया का इस्तेमाल होता है। Seventh question, throttle valve are used in, जो थ्रोटल वेल्व किसमें यूज होता है? वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम में मैंने भी देखा था उस पार्ट में, आपने भी देखा है। Eighth question, name the refrigeration used in window AC. तो उस रेफ्रिजरेंट का नाम बताइए जो विंडो एसी में इस्तेमाल होता है। तो आर नब्बे, आर दो सौ नब्बे, आर बत्तीस, ये दो गैस रेफ्रिजरेशन के रूप में विंडो एसी में इस्तेमाल होती हैं। Ninth question, AC is used in, जो air conditioning है वो किस में यूज होती है? Refrigerator में और कूलिंग डिवाइसेस में। Tenth, define dry air. Dry air क्या होता है? मिक्सचर है बहुत गैसों का जो एयर में प्रेजेंट होता है, जैसे नाइट्रोजन हो गई, ऑक्सीजन हो गई, कार्बन मोनोऑक्साइड, इनर्ट गैस। लेकिन वापर, वाटर वेपर नहीं होना चाहिए, उसे छोड़कर जितने भी मिक्सचर गैस एयर में प्रेजेंट होती हैं उसे कहते हैं dry air, is known as dry air. इनको एक बार पढ़ें, लर्न करें ताकि आप पेपर में इनको लिख सकें। धन्यवाद।